Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दीपक फर्टिलाइज़र पे हम लोग कितने बार एंट्री लिए? हमारा ट्वेंटी सेवेंथ फेब्रुवरी को एंट्री हुआ, इलेवेंथ मार्च को भी स्टॉक में एंट्री हुआ, फर्स्ट अप्रैल पे हम लोग टारगेट नेक्स्ट लेके चल रहे थे और फोर्थ अप्रैल का मेरा आखिरी वीडियो था दीपक फर्टिलाइज़र्स पे। अभी इस वीडियो में इन पूरे वीडियोस को अगर आप देखेंगे तो मैं डिटेली एक्सप्लेन कर चुका हूँ। स्टॉक के अंदर 540 trailing, 570 trailing, 610 final target और आज के डेट में स्टॉक कहाँ पे है? 632। क्लोजिंग कहाँ पे है? 621। इसका मतलब स्टॉक में हमारा हो गया प्रॉफिट बुकिंग। तो अब मैं क्या करूँगा, पुरानी एनालिसिस डिलीट कर दूंगा। अब स्टॉक में क्या करना है यही इंपॉर्टेंट है, तो चलो डिस्कस करते हैं। स्टॉक में इम्प्रॉपर बाइंग हुआ जो सही है, ओवरबॉट हुआ जो सही है, क्योंकि नीचे लेवल्स को अप्रिसिएट करते हुए स्टॉक अपने प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल्स पे ट्रेड करने वाला है। ये डिसाइड हो गया आरएसआई को देख के। एमएसीडी को देख के ये डिसाइड हो रहा है कि स्टॉक थोड़ा और रैली दे के फॉल करेगा, उसके बाद हो सका तो यहाँ का ब्रेकआउट या हो सका तो यहाँ का ब्रेकआउट, दोनों ब्रेकआउट्स पे जंप करेगा ऊपर की तरफ। जंप करना है तो स्टॉक को गिरना भी है, तो स्टॉक कहाँ से गिरेगा ये भी मुद्दे की बात है। तो स्टॉक अगर गिरेगा तो पहला ब्रेकडाउन लेवल जो आज रिजेक्ट नहीं हुए जैसा होल्ड है, इसका मतलब स्टॉक के अंदर यहाँ पे एक लेवल बना हुआ है, उसके बाद यहाँ पे एक लेवल बना हुआ है जो स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रेकडाउन माना जाएगा। क्यों माना जाएगा? क्योंकि इसका ट्रेडेड वैल्यू काफ़ी बड़ा है, बाकियों का ट्रेडेड वैल्यू कुछ है नहीं। तो दोस्तों अगर स्टॉक गिरना है तो स्टॉक इन लेवल्स में ट्रेड करता हुआ गिरेगा, चाहे कल से गिरने लगे, परसों से गिरने लगे या दस दिन के बाद गिरने लगे, इन लेवल्स को तो स्टॉक ब्रेक नहीं करेगा। अगर स्टॉक इन लेवल्स को ब्रेक कर भी रहा है, सिंपल सी बात है, कर भी रहा है, तो 100 से 200% मैं गारंटी देता हूँ स्टॉक के अंदर बायर ट्रैप होंगे। तो मेरे हिसाब से स्टॉक नो ट्रेडिंग जोन में है। क्या जोन में? नो ट्रेडिंग जोन में स्टॉक अभी बैठा हुआ है। And buy to buy sell to sell में भी अभी स्टॉक बाय टू सेल में बैठा हुआ है। तो मेरा सजेशन आपको पता है कि स्टॉक में हमें काम नहीं करना है दोस्तों। यही था मेरा एनालिसिस दीपक फर्टिलाइजर्स पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.